राहुल अपने घर से निकलता है अपनी ड्यूटी पर जाने के लिए, तभी वो देखता है कि उसके घर के मेन गेट के पास एक महिला खड़ी हुई है जो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और उसने सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है। उसके चेहरे पर मायूसी साफ साफ झलक रही थी। तभी राहुल उसके पास पहुंचता है तो महिला राहुल से कहती है, क्या आप मेरी कुछ मदद कर सकते हो? तो यहाँ पे राहुल कहता है कि हाँ बताइए, क्या मदद आपको चाहिए? राहुल सोचता है कि शायद थोड़े बहुत पैसों की ज़रूरत होगी, इस वजह से ये महिला यहाँ पर खड़ी हुई है। अब उसके बाद वो महिला कहती है कि मुझे कुछ काम चाहिए और काम के बदले मुझे रहने के लिए छत और खाने के लिए भरपेट खाना चाहिए। तभी राहुल सोचता है कि भाई ऐसे कैसे इस ज़माने में इस तरह से महिला का काम के लिए डोलना उसको रास नहीं आता। तो वह पूछता है कि आखिर बात क्या है जो तुम खाना और रहने के लिए काम ढूंढ रही हो। तो यहाँ पे महिला अपनी कहानी बताती है। आखिर क्या कहानी थी, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीतू सौरव और आप लोग देख रहे हो Brain Demand चैनल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज की ये जो घटना है ये निकल कर आ रही है delhi से। delhi के अंदर एक परिवार होता है जिस परिवार के अंदर एक माँ है, उसका एक बेटा है और उसकी एक बेटी है। बेटे की शादी हो चुकी है, बेटे ने लव मैरिज की है और यहाँ पे जो बेटा है वो थोड़ी बहुत शराब भी पिया करता है। जो बेटा है वो और उसकी पत्नी बड़े ही प्यार से उस घर के अंदर रहा करते हैं। यहाँ पे जो उसकी पत्नी है वो अनाथ है, उसका कोई भी नहीं है, केवल उसका पति ही उसके आगे पीछे है। तो वो अपने पति से भरपूर प्यार किया करती है और यहाँ पे जो पति है वो भी उसकी ख्वाहिशों को अच्छी तरह से ख्याल रखा करता था। लेकिन यहाँ पे जो उस लड़के की माँ थी वो उस अपनी बहू से खुश नहीं थी, क्योंकि उस लड़के ने लव मैरिज की थी और यहाँ पर वो शराब भी पिया करता था। तो इस वजह से जो लड़का था वही अपनी पत्नी को अच्छी तरह से उस घर के अंदर रख रहा था। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक दिन क्या होता है, जो लड़का था वो शराब के नशे में था और तभी उसे छोटा मोटा हार्ट अटैक आता है और उसी से उसकी जान निकल जाती है। अब यहाँ पे उस लड़की का पति मर चुका था और जो उसकी सास है वो उससे नफरत किया करती है, तो वह उस पर लांछन लगाकर उसे घर से बाहर निकाल देती है। उसे कहते हैं कि तू मेरे बेटे को खा गई, तो कुलच्छनी है, तो कुल्टा है, उसे घर से बाहर निकाल दिया जाता है। अब इसके बाद वह दरबदर की ठोकरें खाती हुई इधर उधर घूम रही थी। तभी वह देखती है कि एक बहुत बड़ा बंगला है, तो उसके गेट पर जाकर मायूस सी खड़ी हो जाती है। वह बंगला था राहुल का। राहुल के घर में उसकी माँ है, पिता उसका है नहीं और उसकी दो बहनें हैं। राहुल से छोटी है, यानी कि राहुल सबसे बड़ा है, उससे छोटी एक बहन है और उससे छोटी एक और बहन है। अब राहुल ड्यूटी के लिए जैसे ही घर से बाहर निकलता है सुबह सुबह, तो वो देखता है कि उसके घर के मेन गेट के पास एक महिला खड़ी हुई है जो देखने में बहुत ही खूबसूरत है और थोड़ी मायूस सी, परेशान सी दिखाई दे रही है। तभी वह उसके पास जाता है और यहाँ पर जो महिला होती है वो उसे पूछती है कि क्या आप मेरी कुछ मदद कर सकते हो? राहुल कहता है कि हाँ बताइए, क्या मदद आपको चाहिए। राहुल सोचता है कि शायद बेसहारा है, इसको थोड़े बहुत पैसे चाहिए होंगे।
तो यहाँ पर वह महिला कहती है कि मुझे एक काम चाहिए और काम कोई भी हो, मुझे कोई परेशानी नहीं है, मैं सारा के सारा काम कर लूँगी, केवल मुझे खाने के लिए खाना और रहने के लिए छत चाहिए। अब दोस्तों, इस बात को सुनने के बाद राहुल हैरान हो जाता है कि भाई आज के ज़माने में भी ऐसी महिला है जो काम ढूंढ रही है और वो भी देखने में इतनी खूबसूरत, क्योंकि क्योंकि आज के ज़माने में दोस्तों आप लोगों को पता होगा, अगर महिला कोई इस तरह से बेसहारा हो जाए तो वो कौन से रास्ते पर चलती है मोस्टली। तो राहुल उससे पूछता है कि आखिर बात क्या है, तुम जो इस खाने और रहने के लिए कोई भी काम करने के लिए तैयार हो। तो यहाँ पे महिला अपनी कहानी बताती है कि मेरा पति मर चुका है और मेरे ससुराल वालों ने मुझे घर से निकाल दिया है और मैं अनाथ हूँ, मेरा मायके में कोई भी नहीं है। दोस्तों, इसकी कहानी को सुनने के बाद राहुल भी थोड़ा भावुक सा हो जाता है और वो महिला इतनी सुंदर थी, उसे देखकर राहुल उस पर मोहित हो जाता है मन ही मन। अब यहाँ पर राहुल सोचता है कि उसके घर में उसकी माँ है जो थोड़ी उम्र दराज है और उसकी बहनें स्कूल चली जाती होंगी, तो घर का सारा काम उसकी माँ को करना पड़ता था। तो वो सोचता है क्यों ना इसको अपने घर पे रख लिया जाए, माँ का हाथ भी बटाएगी और घर का काम भी आसानी से हो जाएगा। ज़्यादा सैलरी इसको देनी नहीं है, केवल इसको खाने के लिए खाना देना है और रहने के लिए घर देना है। घर मेरे पास काफ़ी बड़ा है तो इसी घर के अंदर किसी कोने में ये रह लेगी। ऐसा सोचकर राहुल उसको अपने घर के अंदर लाता है और अपनी माँ के सामने लाकर खड़ा कर देता है। माँ जैसे ही उसको देखती है कि सफ़ेद कपड़ों में है तो उसे पूछती है कि आखिर ये कौन है। तो राहुल उसको अपनी माँ को पूरी कहानी बताता है उस लड़की की, ये इस तरह से है और ये अनाथ हो चुकी है और इसके ससुराल वालों ने इसको घर से निकाल दिया है। तभी जो राहुल की माँ है वो उस पर भड़क उठती है। वो कहती है कि तू ऐसी औरत को जिसको उसके ससुराल वालों ने घर से निकाल दिया उसको हमारे घर में ले आया, ये कुलच्छनी है, कुल्टा है, तभी इसको इसके ससुराल वालों ने इसके घर से निकाला है और तू इसको यहाँ पे क्यों ले आया। तो राहुल अपनी माँ को समझाता है कि माँ ऐसा कुछ नहीं है, इसमें इसका क्या दोष है, इसका पति मर गया तो इसमें इसका दोष है। लेकिन माँ यहाँ पर मानने के लिए तैयार नहीं है। तभी राहुल अपनी माँ से कहता है कि माँ ये इसी घर में रहेगी, ये मेरा आखिरी फैसला है, और ऐसा कहकर अपनी ड्यूटी पर चला जाता है। यहाँ पर जो उसकी माँ है वो उससे नफरत करती है। तभी उसकी छोटी बहन आती है, राहुल की जो सबसे छोटी बहन थी, वो भी अपनी माँ की साइड में होकर उससे लड़ाई झगड़ा करने लगती है। अब जो लड़की है वो मायूस सी घर के आंगन में ही खड़ी रहती है। सुबह से शाम हो जाती है। शाम को राहुल आता है। राहुल देखता है कि वो लड़की घर के बाहर खड़ी हुई है। जाकर उसे अपने साथ घर के अंदर ले जाता है और अपनी माँ से कहता है कि माँ आखिर बात क्या है, तुम ऐसा क्यों कर रही हो। और यहाँ पर उसकी माँ कहने लगती है कि बेटा इसको मैं घर के अंदर का काम नहीं करने दूंगी, घर पवित्र है, इसको ये अपवित्र कर देगी क्योंकि एक विधवा है। तुम चाहो तो इससे घर का बाहर का काम करवा सकते हो और बाहर वाले कैबिन में ही ये रह लिया करेगी। क्योंकि बड़ा बंगला था तो उसके बाहर एक कैबिन बना हुआ था जो कि सर्वेंट के लिए था। तो जो राहुल की माँ है वो कहती है कि सर्वेंट वाले कैबिन में रह लेगी और बाहर का काम कर लिया करेगी, घर के अंदर इसको नहीं आना है। तभी राहुल की जो बड़ी बहन थी, यानी कि राहुल से छोटी और सबसे छोटी बहन से बड़ी बहन थी, वो वहाँ पर आती है, वो देखती है और पूरे के पूरे मामले को समझती है। समझने के बाद वो उस लड़की पर दया दिखाती है और उससे कहती है कि चलो कोई बात नहीं, जो हो गया सो हो गया, तुम ऐसा करो यहाँ पे रहो। उसको उसका कैबिन दिखाती है और उसको वहाँ पर छोड़ देती है, उसका सारा काम समझाती है और उसको खाने के लिए खाना भी देती है। अब वह खाना खा लेते हैं, सो जाते हैं। सुबह होती है, सुबह उठकर राहुल अपने काम के लिए चला जाता है। यहाँ पर जो राहुल की बड़ी बहन थी वो उस महिला के पास जाती है, उसको खाना नाश्ता वगैरह देती है, उसके बाद उसका काम समझाती है। वो काम कर रही थी तभी वो उसे अंदर बुलाती है और वो अंदर आ जाती है। अंदर का थोड़ा बहुत काम राहुल की बड़ी बहन से करने के लिए कह देती है। तभी क्या होता है, वो महिला मंदिर के अंदर साफ सफाई करने के लिए घुस जाती है। तो जो राहुल की माँ है वो देखती है कि भाई जो विधवा है वो मंदिर के अंदर घुसी हुई है, तो इसको देखकर वो भड़क जाती है। तभी राहुल की दूसरी बहन भी वहाँ पर आ जाती है और दोनों माँ बेटी मिलकर उसको खरी खोटी सुनाने लगते हैं। जो महिला थी वह वहाँ से निकलकर अपने कैबिन में चली जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। शाम होती है, शाम को राहुल आता है। राहुल देखता है पूरा के पूरा मामला। जो राहुल की बड़ी बहन थी वो राहुल को बताती है कि भाई इस तरह से मम्मी ने और बहन ने उसके साथ गलत व्यवहार किया है। अब दोस्तों यहाँ पर राहुल अपनी माँ से कहता है कि माँ तुम एक बात बताओ, इसका पति मर गया तो इसमें इसका क्या दोष है? वैसे अगर देखा जाए तो आपका पति भी नहीं है तो आप भी इस तरह से कुलच्छनी कुल्टा हुई। तो इस बात को सुनने के बाद जो राहुल की माँ है उसकी समझ में आ जाती है। ऐसे ही वो अपनी छोटी बहन को समझाता है कि बहन एक बात बताओ, कल को तुम्हारी शादी होगी और तुम्हारा पति मर जाए तो इसमें तेरी गलती होगी। तो यहाँ पे जो बहन होती है उसकी भी समझ में आ जाता है। अब यहाँ पे वो लोग उसको अपना लेते हैं और वो उनके घर में अच्छी तरह से काम धंधा करने लगती है। यहाँ पर जो राहुल है उसको पसंद करता था, तभी राहुल एक फैसला लेता है और अपनी माँ से कहता है कि माँ मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जो राहुल की माँ स्टार्टिंग में टाल मटोल करती है, लेकिन राहुल यहाँ पे कह देता है ये मेरा फाइनल फैसला है और मैं इसी से शादी करूँगा। तभी जो उसकी माँ है वो भी एग्री हो जाती है और धूमधाम से दोनों की शादी करवा दी जाती है। अब यहाँ पे जिसका घर उजड़ चुका था उस औरत का फिर से घर बस गया और वो हंसी खुशी राहुल के घर में रहा करती है। दोस्तों यह थी कहानी, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।